सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएँ लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel learn about medicine में, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में संपूर्ण जानकारी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम अस्थमा, जिसे हिंदी में हम दमा कहते हैं, साथ ही अन्य जो श्वास संबंधी बीमारी हैं उनको ठीक करने के लिए प्रयोग लाई जाने वाली टेबलेट्स, इनहेलर, सिरप, इन सभी के बारे में जानेंगे कि इनकी बीमारियों को ठीक करने के लिए किस किस प्रकार की टेबलेट सामान्यतः प्रयोग में लाई जाती है और डॉक्टर उनका प्रयोग करते हैं, कौन सी दवा को किस ग्रुप में रखा गया है, किस किस का कॉम्बिनेशन दिया जा सकता है, ये सभी बातें इस वीडियो में जानेंगे। इसलिए वीडियो को अंत तक देखें जिससे कि इन दवाओं की पूरी जानकारी आपको मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देखने तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपने YouTube channel learn about medicine. चलिए आज फिर कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। अस्थमा, जिसे हिंदी में हम दमा कहते हैं, इसके साथ में अदर ब्रीथिंग रिलेटेड प्रॉब्लम जैसे ब्रोंकोस्पास्म, ब्रोंकाइटिस, सीओपीडी, इन सभी बीमारियों को ठीक करने के लिए डॉक्टर द्वारा अलग अलग प्रकार की दवाइयों का प्रयोग मरीज पर किया जाता है और यह मरीज की नीड के अकॉर्डिंग अलग अलग होता है। लेकिन यहाँ पर हम जो ज़्यादातर प्रयोग में लाई जाने वाली दवाइयाँ हैं जिनका प्रयोग डॉक्टर द्वारा किया जाता है, जैसे टेबलेट, इंजेक्शन, इनहेलर, रोटाकेप्स, वह कौन कौन सी उसके बारे में इस वीडियो में हम जान रहे हैं। इन सभी को जानने के लिए मैंने इसे तीन अलग अलग पार्ट में बांटा है। पहला bronchodilator क्लास की दवाइयाँ, दूसरा ल्यूकोट्रिएन एंटागोनिस्ट तथा तीसरा कॉर्टिकोस्टेरॉइड दवाइयाँ। इन सभी अलग अलग ग्रुप में हम सभी दवाइयों की डिटेल जानेंगे जिससे ज़्यादातर डॉक्टर द्वारा प्रयोग लिया जाता है। इनमें सबसे पहला ग्रुप है bronchodilator क्लास का। इसमें जो सबसे पहली दवा जिसके बारे में हम जानेंगे वह दवा है साल्बुटामोल। यह साल्बुटामोल टेबलेट, सिरप, इनहेलर सभी फॉर्म में बनाई जाती है और इसकी जो सबसे पॉपुलर ब्रांड है वो है अस्थालिन तथा वेंटोलिन। इसी से आप इसको जानते हैं। ये bronchodilator ग्रुप की सबसे पहली दवा है। इसकी टेबलेट दो मिलीग्राम, चार मिलीग्राम तथा आठ मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में होती है। साथ ही टेबलेट तथा सिरप को इमरजेंसी में प्रयोग नहीं लाया जा सकता, इसको फॉलोअप थेरेपी में या मेंटेन थेरेपी में प्रयोग लिया जाता है। इमरजेंसी में साल्बुटामोल का जो इनहेलर है इसी को यूज़ करते हैं। इनहेलर एक बार लेने के बाद में पाँच मिनट में अपना असर शुरू कर देता है और दो घंटे से लगाकर चार घंटे तक अपना असर रखता है। साथ ही दोस्तों साल्बुटामोल इनहेलर को किस प्रकार से यूज़ करना है, कितने समय तक लेना है, इसके साइड इफेक्ट क्या होते हैं और क्या इसको लेने से हैबिट हो जाती है, इन सभी के बारे में मैं पहले ही वीडियो बना चुका हूं। यदि अभी तक आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो ऊपर आई कार्ड पर क्लिक करके देख सकते हैं। दूसरी जो दवा है वह है टर्बुटालिन। यह सिरप तथा टेबलेट दोनों ही फॉर्म में अवेलेबल है। सिरप अलग अलग कॉम्बिनेशन में अवेलेबल है, जैसे गुआफेंसिन, एम्ब्रोसोल के साथ में टर्बुटालिन, और जो टेबलेट आती है वो सिंगल साल्ट में आती है। और यह जो टर्बुटालिन है ऑलमोस्ट साल्बुटामोल के सिमिलर ही है, वही इसकी यूज़ होते हैं तथा कार्य करने की प्रणाली भी सेम ही है।
अगली जो दवा है वो है साल्मेट्रोल दवा। यह long acting selective beta two agonist है, परंतु यह स्लो एक्टिंग है, जिस कारण से इसका प्रयोग इमरजेंसी में नहीं लिया जाता है, परंतु मेंटेन थेरेपी में इसको दिया जा सकता है। चार नंबर की दवा है फॉर्मेट्रोल। यह भी एक लॉन्ग एक्टिंग दवा है जो सिर्फ इनहेलर तथा रोटा कैप के प्रिपरेशन में ही बनाई जाती है। और अगर इसे साल्बुटामोल से कंपेयर किया जाए तो साल्बुटामोल के मुकाबले यह दवा बहुत ही ज़्यादा फास्ट असर करती है और लो डोज में भी दी जाती है। इसी कारण से इसका प्रयोग भी साल्बुटामोल से ज़्यादा किया जाता है। अगली दवा है थियोफाइलिन, जिससे आप सभी भली भांति परिचित है। ये टेबलेट तथा इंजेक्शन दोनों ही फॉर्म में अवेलेबल है और जो इसकी टेबलेट आती है डेरीफाइलिन 400 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में आती है। और यह जो दवा है मिथाइल जेंथिन क्लास की दवा है, इसे bronchodilator क्लास में ही रखा गया है। इसके आगे भी जो दवाइयाँ जान रहे हैं वो मिथाइल जेंथिन क्लास की ही दवाइयाँ हैं। नेक्स्ट दवा है डोक्सोफाइलिन कैप्सूल। यह डोक्सोफाइलिन कैप्सूल 400 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में आता है, साथ ही लॉन्ग एक्टिंग है। इसका प्रयोग श्वास संबंधी जो समस्या है उसमें बहुत ज़्यादा किया जाता है और हाल ही में जो कोरोना के पेशेंट मिले थे, इसके अलावा जो सीओपीडी के पेशेंट हैं उनमें भी बहुत अच्छा इसका रिजल्ट देखा गया है। अगली दवा है एमिनोफाइलिन। यह एमिनोफाइलिन इंजेक्शन तथा टेबलेट दोनों ही फॉर्म में अवेलेबल है। इसकी टेबलेट 100 मिलीग्राम की आती है, साथ ही जो इंजेक्शन है 250 मिलीग्राम प्रति 10 एमएल का आता है और इस इंजेक्शन को सिर्फ I V route, intravenous route द्वारा ही लगाया जाता है, I am या सब क्यूटेनियस रूट से नहीं लगाया जाता। अगली दवा है जो मिथाइल जेंथिन ग्रुप की है वह है हाइड्रोक्सी इथाइल थियोफाइलिन। यह टेबलेट तथा इंजेक्शन दोनों में अवेलेबल है और यह नाम हो सकता है आपको सुनने में बिल्कुल नया लग रहा हो, लेकिन ये बिल्कुल नया नाम नहीं है। इसे हम सभी इटोफाइलिन तथा थियोफाइलिन कॉम्बिनेशन की टेबलेट तथा इंजेक्शन से जानते हैं और इसकी जो सबसे पॉपुलर ब्रांड है वो है डेरीफाइलिन, जो कि एक कॉम्बिनेशन टेबलेट। और ये जो तीन दवाइयाँ हैं डॉक्सोफाइलिन, एमिनोफाइलिन तथा इटोथियो का कॉम्बिनेशन, यह तीनों ही दवाइयाँ गैस्ट्रिक इरिटेशन नहीं करती है, इस कारण से इसका प्रयोग भी बहुत ज़्यादा लिया जाता है। अगला जो ग्रुप है वो है ल्यूकोट्रिन एंटागोनिस्ट ग्रुप। इसमें दो दवाइयाँ हैं, पहली दवा है मोंटेलुकास्ट तथा दूसरा है जेफिलुकास्ट दवा। ये दोनों ही दवाओं का जो कार्य करने का तरीका तथा यूज़ है वो सिमिलर ही है। ये श्वास नली तथा फेफड़ों में सूजन को कम करते हैं, इन्हें प्रोफाइलेक्टिक ट्रीटमेंट में दिया जाता है और कई बार इन दोनों में से एक दवा को किसी भी इनहेलर को रिप्लेस करने के लिए दिया जाता है। यदि कोई व्यक्ति लंबे समय से इनहेलर दे रहा, ले रहा है या उसको किसी प्रकार की प्रॉब्लम हो रही है इनहेलर लेने से, तो उस इनहेलर को रिप्लेस करने के लिए ये दवाइयाँ दी जाती है। अगला ग्रुप है कॉर्टिकोस्टेरॉइड ग्रुप। यह ज़्यादातर इनहेलर के रूप में होता है, जिसे हम पंप या रोटा कैप कह सकते हैं। जिसमें जो सबसे पहली दवा है वो बेक्लोमेथासोन है। इसको आप भलीभांति परिचित है, कई सारे दवाओं के साथ इसका कॉम्बिनेशन आता है और सिंगल में भी ये पंप अवेलेबल है, जो रोटा कैप में तथा पंप दोनों में अवेलेबल है। ये कॉर्टिकोस्टेरॉइड है। अगली दवा है बुडेसोनाइड। यह एक नॉन हाइड्रोजिनेटेड ग्लूकोकॉर्टिकॉइड्स है और इसे बेक्लोमेथासोन से बेटर माना जाता है। जब बेक्लोमेथासोन से अच्छा असर नहीं मिलता है तो बुडेसोनाइड दिया जाता है और बुडेसोनाइड को आपने देखा होगा फॉर्मेट्रोल के साथ में कॉम्बिनेशन में आता है, जिसे हम bronchodilator क्लास में जाना था। अगली दवा है जो है फ्लूटिकासोन प्रोपियोनेट। यह बिल्कुल न्यूअर ग्लूकोकॉर्टिकॉइड दवा है जो हाई पोटेंसी, लॉन्गर ड्यूरेशन तथा लो ओरल बायो अवेलेबिलिटी रखता है, मतलब जो ओरल बायो अवेलेबिलिटी है नहीं के बराबर होती, इनहेल पूरा कंप्लीट तरह से जाकर अपने फेफड़ों में अच्छी तरह से कार्य करता है। और फ्लूटिकासोन का एक नेजल स्प्रे भी आता है, इसके लिए मैंने अलग वीडियो बनाई। यदि आप जानना चाहते हैं फ्लूटिकासोन का जो नेजल स्प्रे बच्चों में कौन सा प्रयोग लिया जाता है, बड़ों में कौन सा प्रयोग लिया जाता है, किस तरह से प्रयोग लेना चाहिए, तो इसको भी जानने के लिए ऊपर आई कार्ड में क्लिक करके जान सकते हैं। तो इन सभी दवाओं को एक दूसरे के साथ ट्रीटमेंट के लिए जो रेजिमन है इसके अकॉर्डिंग मिलाकर डॉक्टर मरीज को देते हैं। और इसके अलावा कुछ फिक्स डोज फॉर्मूलाज भी है जिनको अस्थमा तथा अदर जो ब्रीथिंग रिलेटेड प्रॉब्लम है उसमें दिया जाता है। उनमें से कुछ को जान लेते हैं जो ज़्यादातर चलन में। पहला फॉर्मूला है सालबुटामोल तथा थियोफाइलिन कॉम्बिनेशन, दूसरे में सालबुटामोल तथा ब्रोमहेक्सिन कॉम्बिनेशन, अगला है टर्बुटालिन तथा थियोफाइलिन। ये सभी टेबलेट तथा सिरप में अवेलेबल है। अगले दो जो जान रहे हैं वो इनहेलर में रहेंगे, सालबुटामोल तथा बेक्लोमेथासोन इनहेलर और फॉर्मेट्रोल तथा बुडेसोनाइड रोटाकेप। तो दोस्तों ये सभी दवाइयाँ थी जिनका प्रयोग ज़्यादातर अस्थमा तथा और जो ब्रीथिंग रिलेटेड प्रॉब्लम है उनमें डॉक्टर द्वारा किया जाता है। और इसके अलावा भी हो सकता है कहीं न्यू ड्रग अवेलेबल हो जिसको मैं कवर नहीं कर पाया हूँ, लेकिन जो ज़्यादातर प्रयोग लाई जाने वाली दवाइयाँ वो यही होती है। तो दोस्तों ये आपकी डिमांड पर मैंने वीडियो बनाया था, उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। आपको कैसा लगा, क्या उसको पूरी जानकारी मिली, इसके अलावा किन बीमारियों के किन दवाइयों के बारे में जानकारी चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से कमेंट करें। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए बटन को दबाकर जरूर से सब्सक्राइब कर दें और जो पास में बेल आइकन है इसे जरूर दबाएं जो आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके, मैं सभी वीडियो मुफ्त में देख सके। आप थे अपने दोस्त mohit dadhich के साथ, देख रहे थे अपने YouTube channel learn about medicine. Thank you friends, take care and be careful medicine users.